Check this.
आज के वीडियो लेक्चर में हम जानने वाले हैं D pharma 1st year के एग्ज़ाम होने वाला है अभी। सो, कई सारी स्टेट में अभी एग्ज़ाम नेक्स्ट मंथ होने वाले हैं, कई सारे स्टेट में इसी मंथ के लास्ट में होने वाले हैं। जैसे कि पंजाब में अभी सोलह तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है D pharma 1st year का, और उत्तर प्रदेश में अभी इसी मंथ के लास्ट में में भी हो जाए, और बिहार में भी नेक्स्ट मंथ एग्ज़ाम हो जाए D pharma 1st year के। सो, इसी के रिगार्डिंग हमने टॉप थर्टी क्वेश्चंस बनाया है pharmaceutics का। pharmaceutics फर्स्ट का हमने टॉप थर्टी क्वेश्चंस बनाए हैं। बस इतना करके जाओ, सेवेंटी परसेंट मार्क्स पाओ। So hi everyone, welcome to Medpharmacy, this is Rakesh. इस important and repeated top thirty questions जानने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो please like, share and subscribe to Medpharmacy and press the bell icon for regular update. So हमारा यहाँ पे फर्स्ट को सो फर्स्ट क्वेश्चन है, explain the working of ball mill with diagram giving advantage and disadvantage and pharmaceutical uses of the same. ये एट मार्क्स की क्वेश्चन है, इसे आप देख लें। फिर नेक्स्ट है हमारा question, describe the construction and working of cyclone separator along with a diagram, और इसे भी देख सकते हैं, ये भी एट मार्क्स की क्वेश्चन है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third, what is the composition of glass, describe in detail the different types of glass used for making container, इसे भी आप देख सकते हैं। फिर है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, इसे हम define sterilization, what are the different method of sterilization and discuss any one of the method in detail. ये क्वेश्चन मैं गारंटी देता हूँ कि हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएगी, तो इसे आप देख के जाना बिल्कुल भी। और फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, explain the process involved in the production of tablet, list various test used for the evaluation of tablets, इसे भी देख के जाना, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो अभी तक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, discuss the various official standard for powder, discuss the construction and working of cyclone separator. Cyclone separator, separator वाला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी देख के जाना। फिर नेक्स्ट है हमारा स्टेरिलाइजेशन एंड मॉइस्ट हीट, इसे भी देख के जाइएगा आप लोग। सात नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है हमारा। आठ नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, write a note on aerosol and aero, aerosol and aerosol packing, इसे भी देख के जाइएगा। और ये क्वेश्चन राइट नोट बोल रहा है, नोट वाला जो भी क्वेश्चन है प्लीज़ इसे करके ही जाना, ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा, what is the fractional distillation and how fractional distillation carried out, give your answer with example of fractional distillation.
फिर नेक्स्ट टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा, what is the basic principles of killing of micro organisms by dry heat and moist. Dry heat and moist heat वाला जो क्वेश्चन है ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देख लीजिए आप, स्टेरिलाइजेशन वाला क्वेश्चन कितनी बार रिपीटेड हुआ है, यहाँ पे भी अभी दिख रहा होगा आपको। फिर नेक्स्ट हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, define dosage form and classify them with the suitable examples. ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट है हमारा राइट और नोट ऑन इंडियन फार्माकोपी। आप देख लीजिएगा इंडियन फार्माकोपी और ब्रिटिश फार्माकोपी, इसी दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको जरूर आएंगे। फिर नेक्स्ट है हमारा thirteen number question. Thirteen number question में बोल रख, बोल रखा है classify various methods of sterilization and explain in detail about dry and moist heat method. यही क्वेश्चन देख रहे हैं आप कितना बार रिपीट हो रहा है, तो इसे करके ही जाइएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी ये क्वेश्चन आएगी। Define the term tablet and explain the various defect and evaluation parameter of tablet. इसे, इस क्वेश्चन को भी देख के जाइएगा आप लोग। फिर write difference between hard gelatin and soft gelatin capsule. ये हार्ड जिलेटिन और सॉफ्ट, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल वाला मिलता ही क्वेश्चन है। और फिर है हमारा introduction of immuno, immunological product, इसे भी देख के जाना। फिर नेक्स्ट है हमारा सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, डिफ्रेंशिएट बिटवीन एनी फोर। इन, इन चारों में से किसी, इन चारों को आपको डिफ्रेंशिएट करना है। तो जैसे बोलता है mouth wash and gargles, infusion and decoction, evaporation and distillation, hard gelatin capsule and soft gelatin capsule, paste and ointment. इसे देख के जाइएगा। और डिफ्रेंशिएट करने वाला एक क्वेश्चन तो आता ही है, जैसे हमने बताया राइट और शॉर्ट नोट, शॉर्ट नोट वाले क्वेश्चन और ये डिफ्रेंशिएट करने वाले क्वेश्चन तो आते ही हैं दो तीन, तो आप इसे देख ही लेना। फिर नेक्स्ट है हमारा राइट नोट्स ऑन, ये क्या बोल रहा है, राइट नोट है, राइट नोट्स ऑन है, राइट नोट्स वाले को देख लेना। इसे फ्रीज ड्राइंग, स्टीम डिस्टिलेशन, ये सब क्वेश्चन है जो आ सकते हैं आपको। अठारह नंबर क्वेश्चन अभी तक तो हो गया है। फिर देखते हैं हम twenty number question, define the following dosage form with suitable example. इसे भी देख के जाना, सूटेबल एग्जाम्पल के साथ आपको डिफाइन करना है। ये जो टर्म होता है जैसे cream, glycerine, capsule, gels, lozenges, extract और पेंट्स, इन सब के बारे में भी आप देख के जाइएगा। फिर है हमारा twenty one number question, discuss the various factor affecting the rate of evaporation. Evaporation वाला भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी देख के जाना। क्लासी, अब ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, classify the various method of steriles and non sterile, discuss the method of sterilization of surgical dressing. इसे देख लेना, राइट और शॉर्ट नोट्स वाला क्वेश्चन है। इसे handling and storage of the capsule, enteric coating tablet, infusion और advantage and disadvantage of glass, इसे छोड़ना मत, इन सबको देख के जाना। फिर नेक्स्ट है हमारा डिफ्रेंशिएट, हमने आपको पहले ये बताया है कि डिफ्रेंशिएट वाला क्वेश्चन आते ही हैं, तो आप इसे देख लेना। जैसे एंटीजन एंड एंटीबॉडीज़ इंपॉर्टेंट है सारे, antigen and antibodies, organized drug and unorganized drug, फिर है antiseptic and disinfectant, syrup and elixir. ये सब क्वेश्चन देख के जाना, इनको इन सबको डिफ्रेंशिएट करना है। फिर ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन हो गया आपका। फिर अब देखते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है आपका। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन देखने से पहले अभी आप देख लीजिएगा यहाँ पे handling and storage of capsule, filter aids, new drug delivery system और advantage and disadvantage of vacuum dryer, इन सब क्वेश्चन को भी देखे जाइएगा। अब ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है आपका, describe method of preparation any one of them. आपको बताना है इन सब में से एनी वन ऑफ देम के बारे में। टेन नंबर का क्वेश्चन है, ऐसे भी टेटनस और टॉक्सिन, इनके इनके प्रिपरेशन के बारे में बताना है, बीसीजी वैक्सीन के बारे में बताना है, स्मॉल पॉक्स का जो वैक्सीन आता है उसके बारे में बताना है, आप देख लेना। फिर नेक्स्ट है हमारा बॉल मिल, आपको बोला, बोला था बॉल मिल भी देख लेना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा write a short notes, twenty five number question है, sterilization by radiation, surgical dressing, sugar coating of tablets और वैक्सीन्स। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपका, differentiate between hard and soft gelatin capsule, describe the different techniques of capsule filling. हमने आपको बताया था soft, soft gelatin and hard gelatin वाला क्वेश्चन देख के जाना, एक टैबलेट और एक कैप्सूल से दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछ लेगा, तो इसको करके ही जाना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा write a short note on disinfectants, vaccine, evaporating pan और डिफरेंट डोजेज फॉर्म। आप देख रहे हैं कितना सारा क्वेश्चन फिर से रिपीटेड हो रहा है और ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड है। और फिर नेक्स्ट है हमारा write a short note on factor affecting evaporation, application of sterilization in hospital, film coating और स्टोरेज कैप्सूल। फिर ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा define the following terms, define the following terms, जिसमें से च्यूएबल टैबलेट इन टर्म्स के बारे में बताना है आपको, पैकिंग एंड स्टिकिंग ये टर्म्स क्या होता है, फिर enteric coated capsule, toxin and toxoid, स्टेभास, ये सब जो क्वेश्चन है इन सबको करके जाना, ये डिफाइन टर्म करना है और ये इंपॉर्टेंट है, इन सब में से कोई क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, दो या तीन। तो बस इतना ही था इसको, मतलब pharmaceutics के टॉप थर्टी क्वेश्चन, इसको करके जाइए। मेरा मानना है कि ये क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर आपके एग्जाम में आएंगे और सेवेंटी परसेंट मार्क्स तक की गारंटी है कि ये आपको सेवेंटी परसेंट मार्क्स तक दिला सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट वीडियो में हम मिलने वाले हैं top thirty questions of health education and community pharmacy D pharma के लिए, तो डी फार्म फर्स्ट ईयर के लिए। तब तक के लिए टॉप थर्टी क्वेश्चन अभी पढ़ें pharmaceutics का और अच्छा स्कोर करें। Thanks for watching the video, till then see you again on next video, bye bye.